हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 19 October 2020 और आज के The Hindu newspaper को हम लोग एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले सॉरी, ये वीडियो आज लेट आ रहा है और एक और इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट, कल से वीडियो की टाइमिंग सेम रहेगी, 5:45 के आसपास टाइमिंग रहती है तो वही रहेगी। और आज ये वीडियो की लेंथ थोड़ी कम कर दी गई है, रीज़न इज़ that कि आपका टाइम प्रॉपरली मैनेज हो जाए। सबसे पहले बात करेंगे फर्स्ट हेडलाइन का, India past Covid peak peak says DST panel ने ये एक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी है। रिसेंटली अगर आप कोविड नाइन्टीन के केसेस को प्रॉपरली एनालिसिस करेंगे, यहाँ पर एक फिगर भी आपको दिखाई देगी। यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि कंटिन्यू हमारे नंबर ऑफ़ केसेस जो है सेवन डेज़ की एवरेज, सेवन डेज़ की एवरेज, खासकर डेथ्स के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो दोनों ही धीरे धीरे कम हो रही है। अप्रोक्सीमेटली सिक्सटी थ्री थाउजेंड और एट्टी एट हंड्रेड के आसपास ये नंबर ऑफ केसेस और डेथ जो है वो हमें देखने को मिल रही है। अब इसको थोड़ा सा ऑब्जर्व किया गया, एनालिसिस किया गया एक पैनल के द्वारा कि ये क्या चीज़ें हैं। तो इसमें यहाँ कहा गया है कि भारत के अंदर जो कोविड नाइन्टीन की पीक थी, पीक इन द सेंस कि हर एक चीज़ की एक लिमिट होती है हाइट की, उस हाइट के बाद उसको धीरे धीरे नीचे आना पड़ेगा। तो सितंबर मिड में हमने वो पीक हासिल की है। ये ऑफिशियल पैनल की एक, आ, एक तरीके से एनालिसिस है। इनके अलावा एक प्रिडिक्ट किया गया कि केसेस जो है वो फरवरी के एंड तक जो है वो बहुत ही कम हो जाएंगे। इन सब के अलावा अब डिपेंड करेगा कि फेस्टिवल सीजन्स के अंदर, क्योंकि फेस्टिवल्स आने वाले हैं, कैसे हम लोग रिएक्ट करते हैं या कैसे हमारी ऑब्जर्वेशंस रहती है। इसके जस्ट नीचे अगर आप देखेंगे, केरला के अंदर जो केसेस इंक्रीज हुए वहाँ पर यूनियन हेल्थ मिनिस्टर बोल रहे हैं कि ये एक तरीके से जो ओणम फेस्टिवल हुआ उसमें नेग्लिजेंस देखने को मिला, उसको बिल्कुल अवॉइड किया गया। Department of science and technology की ये एक फाइंडिंग्स है, सर्वे है, रिपोर्ट है, जिसके अंदर सेवन मेंबर्स थे। उन्होंने इस चीज़ को एनालिसिस किया कि भारत के अंदर जो है कंटिन्यू नंबर ऑफ़ केसेस, खासकर एक्टिव केसेस जो है वो कम हो रहे हैं। भारत में अभी जो केसेस है वो लगभग पचहत्तर lakh, seventy five thousand, seventy five lakh sorry, वो केस कंफर्म हो चुके हैं। लेकिन फ़िलहाल जो एक्टिव केस हैं वो सात लाख चौहत्तर हज़ार, सेवन लाख सेवेंटी फोर थाउजेंड के आसपास है। तो ये धीरे धीरे एनालिसिस इन्होंने कर रहे हैं कि फ्लैट हो रहे हैं, केसेस कम हो रहे हैं, या कहीं ना कहीं हम एक पीक के बाद अब उसको सिस्टमेटिक लेवल पर कर रहे हैं। अगर केसेस फ्लैट रहते हैं कंटिन्यू कई दिन तक तो एक साइंस होता है कि वायरस जो है एक लिमिट तक इम्पेक्ट कर रहा है। इनके अलावा टेस्टिंग अपने लेवल पर इंक्रीज की गई है और जितने भी एपिडेमियोलॉजिस्ट है या मैथमेटिकल मॉडल के थ्रू जिन चीज़ों को एनालिसिस कर रहे हैं उनका भी यही कहना है कि कहीं ना कहीं फ्लैट हो रहा है। इन सब के अलावा इस बात को अवॉइड नहीं किया जाना चाहिए, बिल्कुल केस कम ज़रूर हो रहे हैं, लेकिन अभी भी हमें जो मेजर्स हैं जैसे सैनिटाइजेशन है, है आ, या मास्क पहनना, इस तरह के जो भी पब्लिक या पर्सनल हाइजीनिक जैसी चीज़ें हैं उनको कंटिन्यू किया जाना चाहिए जब तक वैक्सीन्स नहीं आ जाए या बिल्कुल कम केस ना हो जाए, तो उसके लिए कंटिन्यू काम किया जाएगा। और दूसरा जो है इसमें बताया गया कि इसके अंदर अभी भी फेस्टिवल सीजन्स को एनालिसिस किया जाएगा, खासकर जो अभी नवरात्रि, दिवाली, दशहरा, जैसे कई सारे फेस्टिवल्स अभी आने वाले हैं और अलग अलग रिलीजन में अलग अलग रीजन्स के अंदर कई सारे फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाएंगे। उसके दौरान हम कैसे रिएक्ट करते हैं। इनके अलावा एक कंसर्न ये भी, जैसे बिहार के अंदर या कई जगह पर इलेक्शंस कंडक्ट किए जा रहे हैं, सब बाई इलेक्शन या प्रॉपर इलेक्शन, तो वहाँ पर एक कंसर्न है कि जो सोशल नॉर्म्स बनाए गए थे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के, वो अपने आप में चैलेंज हो रहा है क्योंकि वो फॉलो नहीं किए जा रहे हैं। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन लगता है कि क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने जो नॉर्म्स बनाए थे उनको फॉलो किया जा रहा है और जो फॉलो नहीं कर रहे उनके खिलाफ क्या एक्शंस होगा। सेकंड, इसी पेज पे एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। रिसेंटली आपने पढ़ा होगा जीएसटी के बारे में, और उसके बाद अब एक कमी, कमेटी थी या कमीशन जिसको बोल सकते हैं, फाइनेंस कमीशन, जिसका हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर टू एट्टी के अंदर जो है डिस्कशन दिया किया गया है। ये जनरली क्या करते हैं, ये गवर्नमेंट को रिकमेंडेशन देते हैं फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर, खासकर जो फंड शेयर को लेकर अगर हम कह सकते हैं कि सेंटर को स्टेट गवर्नमेंट को क्या फंड जो है वो करना है। प्रेसिडेंट को अपनी रिपोर्ट देंगे, उसके बाद ये रिपोर्ट जाएगी पार्लियामेंट के अंदर। तो आर्टिकल 280 के अंदर डिस्कशन किया गया है। इस टाइम फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन, पंद्रहवें फाइनेंस फाइनेंस कमीशन है जिसको चेयर कर रहे हैं एन के सिंह। तो सबसे पहले इन्होंने ऑब्जर्वेशंस किया कि इस पिछले कुछ दिनों में जो सबसे ज़्यादा एक वर्ड न्यूज़ में आया है वो है जीएसटी। जीएसटी के ले, को लेकर मैंने कई बार बताया है कि जीएसटी एक इनडायरेक्ट टैक्सेस है जिसके अंदर कई सारे स्टेट के और कई सारे जो है वो सेंटर के टैक्स को मिला के तीन तरह के टैक्स बनाएंगे, सेंटर जीएसटी, स्टेट या यूटी जीएसटी और इंटर स्टेट जीएसटी, राइट। और इसके अंदर कई सारे आइटम अभी भी इंक्लूड नहीं किए गए हैं, जैसे नेचुरल गैस हो गया, ऑयल, पेट्रोलियम प्रोडक्ट, एटीएफ है, एविएशन टर्बाइन फ्यूल है या अल्कोहल, इस तरह के प्रोडक्ट अभी भी इसके अंदर इंक्लूड नहीं है। तो इसमें अब जैसे पेंडेमिक के दौरान ये हुआ कि वहाँ पर टैक्स प्रॉपर कलेक्शन नहीं हुआ, तो उसमें कंपनसेट नहीं किया गया। तो जीएसटी सेस के मामले में माना जा रहा है, सेस का मतलब है टैक्स ऑन टैक्स, आपके ऊपर टैक्स के ऊपर अगर टैक्स इम्पोज किया जा रहा है एक पर्टिकुलर पर्पज़ के लिए, सेस का मतलब पर्टिकुलर पर्पज़ के लिए, जैसे एजुकेशन है या जैसे स्वच्छ भारत अभियान है, तो वो सेस लगाया गया तो वो पर्टिकुलर चीज़ के लिए यूज़ किया जाएगा और ये कहीं ना कहीं सेंट्रल गवर्नमेंट इसको शेयर करने के लिए कंपलसरी नहीं होती। तो उसमें जो स्टेट को लॉस हुआ था, इसके अंदर प्रोविज़न था कि जब 2017 में ये बिल इम्प्लीमेंट हुआ कि भाई अगर स्टेट गवर्नमेंट को लॉस होगा तो उसको सेंट्रल गवर्नमेंट कंपनसेट करेगी। तो उसी के अंदर बताया गया कि अभी जो जीएसटी काउंसिल की मीटिंग हुई जिसको चेयर करते हैं फाइनेंस मिनिस्टर यूनियन वाले और बाकी सारे फाइनेंस मिनिस्टर जो स्टेट के होते हैं वो उसके मेंबर होते हैं। तो इसके अंदर बताया गया कि एक इंपॉर्टेंट इशू जीएसटी कंपनसेशन को लेकर है जो कंटिन्यू न्यूज़ में है। तो स्टेट और सेंटर के बीच में एक तरीके से इसमें डिस्प्यूट भी हुआ और जो प्रॉपर जो सहमति नहीं बनी।
सेस को लेकर बताया गया अगर सेस कम हो रहा है या एक तरीके से कंपनसेशन कम किया जा रहा है तो ये कवर किया जा सकता है किसके थ्रू, अगर सेस को आगे बढ़ाया जा सके, कंपनसेशन सेस को, ठीक है, 2025-26 के आसपास तक हम लोग इसको इंक्रीज कर सकते हैं ताकि उनको प्रॉपरली फंड जो है दिया जा सके स्टेट गवर्नमेंट को, और ये सेंट्रल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है। तो इसी के बारे में इन्होंने डिस्कस किया। इससे रिलेटेड एक आर्टिकल भी है, उसमें हम थोड़ा और डिटेल से पढ़ेंगे जीएसटी के इस पूरे कंसर्न को, जीएसटी से रिलेटेड चीज़ों को। फॉरेन सेक्शन में दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। सबसे पहले ईरान के ऊपर जो अभी प्रतिबंध लगाए गए थे 2015 के अंदर कि वो कोई आर्म्स जैसे चीज़ें नहीं खरीद पाएंगे, तो उसको यूनाइटेड नेशंस की बॉडी ने हटा दिया गया। हटा दिया का मतलब उसका एक टाइम पीरियड था कि पाँच साल तक रहेंगे, जितने भी टाइम तक रहेंगे, वो कहीं ना कहीं उन्होंने हटा दिया है। तो इसके बाद यहाँ पर क्या है कि अब तेहरान जो है, चाहे वो रशिया से, चाइना से या जिसके साथ उनके रिलेशनशिप है, उनके साथ वेपन जो है परचेज कर सकता है। लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर ईरान वेपन परचेज करेगा तो इसका असर कहाँ होगा, पूरे रीजन्स के अंदर क्या असर होगा, उनके बारे में अगर आप देखेंगे, ईरान के मैप को ऑब्जर्व करना बहुत ज़रूरी है, ईरान की ज्योग्राफिकल लोकेशन को ऑब्जर्व करना ज़रूरी है। वेस्टर्न एशिया में कई सारे चेंज आपको देखने को मिलेंगे इन दिनों में। सबसे पहले इसराइल के कॉन्टेक्स्ट में चेंज हुआ, यूनाइटेड अरब अमीरात और बहरीन जैसी जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं उन्होंने इनके साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन बनाए, ठीक है। इनके अलावा ईरान का सऊदी अरेबिया, इसराइल और दुनिया भर के देशों के साथ इशू, यूएस के साथ इशू, चाइना का ह्यूज इन्वेस्टमेंट यहाँ पर और भारत के कई सारे प्रोजेक्ट का यहाँ पर कैंसिल होना, एक डिप्लोमेटिक लेवल पर बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री रहेगी ईरान। इन सब के अलावा ईरान की ज्योग्राफिकल लोकेशंस के आसपास जिन कंट्री को भी आप ऑब्जर्व करेंगे, चाहे पाकिस्तान हो, चाहे वो अफ़गानिस्तान हो, तुर्कमेनिस्तान हो, अज़रबैजान, आर्मेनिया हो, इनके अलावा इराक हो और टर्की हो, सीरिया हो, जो भी कंट्री इसको टच करती, सीरिया हालांकि टच नहीं करती है, और ये कैस्पियन सी, इन कंट्रीज़ के कि में काफ़ी ज़्यादा अभी भी डिस्प्यूट है। फॉर एग्जांपल इराक अपने आप में एक डिस्टर्ब कंट्री अभी भी बना हुआ, जब से Islamic State of Iraq and Syria ISIS का जो इम्पैक्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा। टर्की अपने आप को एक्सपेंसिव करना चाहता है और अज़रबैजान और आर्मेनिया के बीच में वार अभी भी कभी कंटिन्यू हो जाता, कभी रुक जाता, लेकिन अभी भी दोनों के बीच में फाइट जारी है। इसके अलावा इन कंट्रीज़ से, क्योंकि ये सुन्नी कंट्रीज़ है, ये सिया ग्रुप ऑफ कंट्रीज़ है, तो इनके बीच में डिस्प्यूट है। इसराइल के साथ इनका अपना डिस्प्यूट है, यूएस के साथ इनकी बनती नहीं है। अफ़गानिस्तान अभी भी अपने आप को पीस डील एस्टेब्लिशमेंट करने की कोशिश कर रहा है और पाकिस्तान अभी भी कोशिश कर रहा है कि वो ब्लैक लिस्ट के अंदर ना जाए, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के अंदर।
अगर आप ज्योग्राफिकल पर्सपेक्टिव से देखें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहला कैस्पियन सी को टच करता है। कैस्पियन सी को मैंने पहले ही बताया कि पांच कंट्री टच करती है, ईरान, तुर्कमेनिस्तान, ऊपर अगर आप देखें कजाकिस्तान, रशिया और अजरबैजान। ईरान, तुर्कमेनिस्तान, कजाकिस्तान, रशिया और अजरबैजान, राइट। इनके अलावा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है पर्शियन गल्फ को के कॉन्टेक्स्ट में, और पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान ये दो के बीच में एक और इम्पोर्टेंट सा पैरामीटर है, वो है यहाँ पर अगर आप देखेंगे स्ट्रेट ऑफ हार्मुज। देखिए स्ट्रेट ऑफ हार्मुज का स्ट्रेट का मतलब क्या है कि दो water bodies, for example Gulf of Oman और पर्शियन गल्फ, इनको कनेक्ट करेगी स्ट्रेट ऑफ हार्मुज। तो ये मैप पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा एक और छोटी सी इंफॉर्मेशन है, इजराइल और बहरीन के बीच में भी जो डिप्लोमेटिक रिलेशन बने थे उनके बीच में अब फॉर्मलाइजेशन शुरू हो गया है। रिसेंटली हुआ क्या था कि इजराइल जो है वो अरब कंट्री या गल्फ़ कंट्रीज़ के साथ उसके रिलेशन पहले इतने डिप्लोमेटिक नहीं थे, वैसे नॉर्मल रिलेशन जो होते हैं वो फॉर्मल रिलेशन बोल सकते हैं, ऑफिशियल रिलेशन नहीं थे। तो इजराइल के केवल पहले से इजिप्ट और जो है जॉर्डन, दो कंट्रीज़ के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन थे, उनके भी अपने रीजन्स थे क्योंकि वो वार में लगातार हारे थे और उनकी बाउंड्री को उन्होंने कैप्चर कर लिया था। इसके अलावा इजराइल ने रिसेंटली यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरात और बहरीन यानी एक इम्पॉर्टेंट गल्फ कंट्रीज, इनके बीच में डिप्लोमेटिक रिलेशन हुए। अब इन रिलेशन से पूरे वेस्टर्न एशिया की जियोपॉलिटिक्स चेंज हो रही है। रीज़न इज़ दैट अगर मुस्लिम कंट्रीज़ इसके इजराइल के साथ रिलेशंस बनाती है, डिप्लोमेटिक रिलेशन बनाती है, तब क्वेश्चन ये उठेगा कि पैलेस्टाइन या टू स्टेट सोल्यूशन की जो बात करते हैं इसराइल के कॉन्टेक्स्ट में, उसका रेजोल्यूशन क्या होगा, क्या सोल्यूशन होगा। अगर हम इंडिया की पोजीशंस की बात करें तो देखो जितने भी डिप्लोमेटिक रिलेशन इसराइल से होंगे हमारे लिए बेनिफिट है। और दूसरा, भारत इस बात को इंश्योर करता है कि टू स्टेट सोल्यूशन हो, पीसफुल सोल्यूशन हो, लेकिन भारत के लिए जो सबसे बड़ी प्रायोरिटी है वो इसराइल के साथ रिलेशन है। कभी भी भारत फिलिस्तीन के ख़िलाफ़ नहीं गया और हमने इवन फिलिस्तीन के फेवर में यूनाइटेड नेशंस के अंदर वोटिंग करी है, लेकिन इसराइल के साथ भी हमारे रिलेशन बहुत अच्छे हैं। आज मंडे तो इकोनॉमिक्स में कुछ खास नहीं आता, तो दो इंपॉर्टेंट एडिटोरियल हम कवर करेंगे और उसके बाद कल से हम प्रॉपर 545 पर प्रॉपर डिस्कशन हम करेंगे बाकी सारी कॉन्टेक्स्ट में। सबसे बात पहले बात करेंगे दो इंपॉर्टेंट एडिटोरियल। पहला है एन अन इनकम्प्लीट सॉल्यूशन। ये बेसिकली जीएसटी कंपनसेशंस को लेकर है कि सेंटर ने जो एश्योरेंस दिया है स्टेट गवर्नमेंट को पेमेंट को लेकर, वो अभी भी प्रॉपर नहीं है। सबसे पहले पूरा सिनेरियो अगेन हम रिपीट करते हैं। जीएसटी एक्ट जब बना था 101 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू, इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में पार्लियामेंट ने परमिशन दी थी, इसके बाद जो है वो आधे स्टेट गवर्नमेंट ने भी अप्रूवल दी थी। स्टेट गवर्नमेंट आधी वहाँ अप्रूवल करती है जहाँ पर सेंटर और स्टेट के रिलेशन या उनसे रिलेटेड कोई सब्जेक्ट जो वो डिस्कस किया जा रहा है वहाँ पर उनकी परमिशन कंपलसरी है।
उस परमिशन के बाद 1 जुलाई 2017 से जीएसटी टैक्स को इम्पोज किया गया, इनडायरेक्ट टैक्स इसके माना गया। और इसके बाद एक जीएसटी काउंसिल बनाएगी। जीएसटी काउंसिल का मतलब क्या है कि इसके अंदर यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर चेयर करेंगे, बाकी स्टेट जो या यूटी के जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो एज ए मेंबर इसके अंदर होंगे। इसमें जो डिसीजन है वो थ्री फोर्थ से लिए लिए जाएंगे, यानी सेवेंटी फाइव परसेंट मेजोरिटी से, और इसके अंदर वन थर्ड वेटेज जो होगा सेंटर का और टू थर्ड होगा वो स्टेट गवर्नमेंट का होने वाला है। अब इसके अंदर जब ये छः महीने लॉकडाउन के रहे तो जीएसटी कलेक्शन कम हुआ, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये बोला स्टेट गवर्नमेंट को कि हम आपको कंपनसेट नहीं कर सकते क्योंकि टैक्सेशन नहीं हुआ। तो स्टेट गवर्नमेंट ने आ, इनको याद दिलाया कि भाई इस जीएसटी कंपनसेशन एक्ट के थ्रू आपको कंपनसेट करना ज़रूरी है, कंपलसरी है। इनके अलावा जीएसटी टैक्स कलेक्शन में क्वेश्चन इनके ऊपर उठा जब सेंट्रल गवर्नमेंट ने 2.35 लाख करोड़ रुपए जो वो कहीं ना कहीं उन्होंने सेस के रूप में हासिल किए जीएसटी सेस, और उसका केवल 1.1 लाख करोड़ रुपए ही ट्रांसफ़र किया। तो ये क्वेश्चन मार्क था। इसके बाद पहले जो है सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये बोला था कि हम लोग जो स्टेट गवर्नमेंट को लॉस्ट होगा वो स्टेट गवर्नमेंट अपने स्तर पर जो है वो पैसा ले सकती है, लेकिन अब चेंज करके ये कहा कि हम आपको पैसा लोन लेके आपके गवर्नमेंट्स को देंगे ताकि जो भी आपकी कमी हुई है जीएसटी को कंपनसेट करने के मामले में वो गवर्नमेंट जो है सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी और एडिशनल बोरोइंग इसको लेकर करेगी। देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट के अपने कंसर्न है, सेंट्रल गवर्नमेंट ये नहीं चाहती कि उसके ऊपर फिस्कल डेफिसिट या एक तरीके से उसका जो राजकोषीय घाटा है वो बहुत बढ़ जाए या उसमें गवर्नमेंट का जो डेट होता है वो भी बढ़ जाए, क्योंकि इसका एक अपना कंसर्न होता है, अपने स्तर पर वो कभी भी नहीं चाहेगी। इसके अलावा कई सारे स्टेट, खासकर ऐसी गवर्नमेंट जो नॉन बीजेपी गवर्नमेंट जिसको बोल सकते हैं, क्योंकि वो इसका सबसे ज़्यादा विरोध कर रहे हैं कि आपने जो आर्ग्यूमेंट्स जो, जो आप जो चीज़ें कर रहे हैं या जो पैसा हमें ट्रांसफ़र नहीं कर रहे या हमें बोल रहे हैं कि मार्केट से ले, वो चीज़ें नहीं होनी चाहिए और फुल कंपनसेट किया जाना चाहिए। तो अब उसी के बारे में डिस्कशन कंटिन्यू किया जा रहा है कि जो भी जीएसटी से कंपनसेशन हो और जो भी पेंडिंग ड्यूज़ है स्टेट गवर्नमेंट के वो उनको इमीडिएटली जो है ट्रांसफ़र किए जाने चाहिए। सेकंड और लास्ट एडिटोरियल है to no great escape. Basically हुआ क्या है, रिसेंटली एक रिपोर्ट आई ग्लोबल हंगर इंडेक्स, इसके बारे में हम थोड़ा सा पढ़ेंगे। ग्लोबल हंगर इंडेक्स के अंदर डिस्कशन किया गया, डिटेल से बताया गया कि भारत की रैंकिंग कितनी ख़राब है और 94 हमारी रैंक आई और हम खड़े हैं सूडान जैसी कंट्रीज़ के साथ। माना जाता है कि सबसे वर्स्ट परफॉर्मिंग वो कंट्रीज़ हैं।
उनके साथ हमारी रैंकिंग है। और इंडिया की जो लो रैंक है ये कहीं ना कहीं न्यूट्रिशनल डेफिसिट यानी हम जो पोषण वाला जो भोजन होता है वो प्रोवाइड कराने में अनसक्सेसफुल रहे हैं। और इसके अलावा ब्रिक्स कंट्रीज़ के अंदर हम नीचे खड़े हैं सबसे, और एक सीरियस कंसर्न की तरह हमारे सामने है कि एक असेसमेंट प्रॉपरली होना चाहिए नेशनल सिचुएशंस को लेकर। ग्लोबल हंगर इंडेक्स के अंदर अगर हम बात करें तो हम लोग पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल इन कंट्री से भी कहीं ज़्यादा पीछे हैं। और हमारे प्रॉब्लम क्या है, वेस्टिंग, स्टनिंग। वेस्टिंग और स्टनिंग दो बड़े फैक्टर हैं। वेस्टिंग और स्टनिंग का मतलब क्या होता है? वेस्टिंग का मतलब होता है जो हाइट होती है उसके अकॉर्डिंग वेट का इंक्रीज ना होना। स्टनिंग का मतलब क्या होता है कि पाँच साल में बच्चे ने जो जो हाइट होनी चाहिए थी वो हाइट प्रॉपरली नहीं हुई। ये सारी चीज़ें क्या है, इनसफिशिएंट कैलोरिक इंटेक की वजह से है और इसी वजह से बच्चे में चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट भी बढ़ता है। हालांकि चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट में हमने थोड़ा इम्प्रूवमेंट किया है, लेकिन चाइल्ड वेस्टिंग में यानी जो बच्चे की हाइट के अकॉर्डिंग वेट में इंक्रीज वाली जो चीज़ें हैं उसमें अभी भी हम बहुत पीछे हैं। और इसके अलावा जो भी जेनेटिक और सोशल डिटर्मिनेंट्स हैं डिटर्मिनेंट्स हैं, चाहे वो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फोर हो जो 2015-16 में हो, वो कोई ज़्यादा अच्छी एक पिक्चर जो प्रेजेंट नहीं करता। इसके अलावा भारत का PDS system, public distribution system जो अच्छा माना जाता है दुनिया भर में, वो भी अभी अभी भी कहीं ना कहीं ऐसी डाइट को जो कैलोरीज रिलेटेड इंटेक करे या एक तरीके से हम लोग कह सकते हैं कि बच्चों को इस तरह की चीज़ों से सेव कर सके जो उनको काफ़ी डैमेज कर रही है, तो उससे बचाने के लिए अभी भी उसमें ऐसी कुछ चीज़ें नहीं है, उसमें उसको चेंज करने की रिक्वायरमेंट है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे ने बताया था कि अंडर फाइव जो स्टनिंग है वो क्रोनिक अंडर नरिशमेंट है, कहीं ना कहीं एक तरीके से ख़राब पोषण की वजह से है। और वेस्टिंग हो या स्टनिंग हो, दोनों में हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं। हालांकि हमने चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट के अंदर जो है वो इम्प्रूवमेंट किया, लेकिन अभी भी बहुत कुछ किया जाना बाकी है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट लाए हम लोग, जिसमें 75% रूरल पॉपुलेशन और 50% अर्बन पॉपुलेशन, और ओवरऑल देखें तो लगभग 67% पॉपुलेशन को हम लोग फूड प्रोवाइड करेंगे और ये दुनिया भर का सबसे बड़ा फूड प्रोग्राम है। इन सब के बावजूद भी भारत में हम अपने पॉपुलेशन को, अपने लोगों को न्यूट्री न्यूट्री नरिश्ड फूड जो है वो प्रोवाइड नहीं करवा पाते। रिसेंटली एक रिपोर्ट भी आई थी कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो तरीका चुना है वो शायद वो फेल हो रहा है या कहीं ना कहीं पीडीएस सिस्टम में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमें फेस करनी पड़ रही है। उसके बावजूद कई सारी रिपोर्ट आई है, जैसे I S I C D S की स्कीम है या जो बच्चों को या मदर्स को, जो प्रेग्नेंट वुमेन है उनको एक इम्प्रूवमेंट के लिए वो अच्छा काम तो कर रही है, लेकिन अभी भी जिसमें international food policy research institute ने भी कहा है कि थ्री आउट ऑफ फोर, चार में से तीन लोग खासकर रूरल एरिया में, ग्रामीण एरिया के अंदर बैलेंस न्यूट्रिएंट फूड डाइट जो परचेज नहीं कर सकते। और उसी का रिजल्ट है कि हम बड़ी संख्या में इंडियंस जो है न केवल हंग्री रहते हैं, भूखे रहते हैं, बल्कि स्टंड और वेस्टेड भी रहते हैं, यानी इनको प्रॉपरली जो है वो न्यूट्रिएंट्स, एक तरीके से न्यूट्रिएंट्स वाला फूड नहीं मिलता और उसकी वजह से वहाँ पर बड़ी संख्या में एक आउटपुट देखने को मिलता है कि वो प्रॉपरली डेवलप ही नहीं हो पाते। और इसी का रिजल्ट है वीक इम्यून सिस्टम, इसी का रिजल्ट है वायरस से, बीमारियों से फाइट करने की कैपेसिटी का कम होना, और इसी का रिजल्ट है दुनिया भर में भारत की ग्लोबल हंगर इंडेक्स में रैंकिंग बहुत कम, और हम खड़े हैं उन देशों के साथ जो कि माना जाता है कि दुनिया के ख़राब, या उनका एक अपना रीज़न है, वो तो बहुत ज़्यादा गरीब कंट्री है, या उनको प्रोवाइड ही नहीं करवा पाते, या उनके अंदर एक एथनिक कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, वो एक रीज़न उसका हो सकता है। तो आज के द हिंदू newspaper में इतना ही, क्योंकि वीडियो थोड़ा लेट है तो इसका थोड़ा सा टाइमिंग भी कम रखा गया है, लेकिन कल से नेट 545 पे कंटिन्यू रहेगा, आपके साथ डिस्कस करेंगे प्रॉपर वे में। थैंक यू ऑल, जय हिंद।